ओम शांति। एक जून 2023 की साकार मुरली से होमवर्क। Aaj ki Murli se हम लक्ष्य लेंगे माया जीत बन सूर्यवंशी राज्य भाग्य लेने का पुरुषार्थ करना है। जो माया जीत होते हैं वही सपूत होते हैं, वही मातेले बच्चे होते हैं। तो माया जीत बनने के लिए जो Aaj ki Murli में विधियां बताई हैं उनको अटेंशन में रखते हुए आज सूर्यवंशी घराने में मैं आत्मा आ सकती हूँ ये अपनी चेकिंग भी करते रहना है कि कितने परसेंट मेरा पुरुषार्थ है। जैसे मायाजीत बनने की विधि बताई, निश्चय बुद्धि, निश्चय बुद्धि विजयंती और संशय बुद्धि विनिश्यंती। जो निश्चय बुद्धि बच्चे होते हैं वो मातेले कहलाते हैं। निश्चय बुद्धि बच्चे ही बाप से बेहद का वर्षा लेना अर्थात पास विद ऑनर होने की प्रतिज्ञा करते हैं, पवित्रता की धारणा करके। हमें जो निश्चय बुद्धि बच्चे हैं उन्हें निश्चय होता है कि बेहद के मात पिता से हम बेहद की विश्व की बादशाही लेते हैं, अर्थात कल्प कल्प हम ही देवता बनते हैं। एक बार निश्चय हुआ सो हुआ। तो इस तरह आज अपने निश्चय को चेक करना है, स्वयं पर निश्चय, बाप पर निश्चय, वर्षे पर निश्चय। इसके आधार पर प्रतिज्ञा करके पास विद ऑनर होने का आज अपने आप से बातें करनी है कि कितने परसेंट निश्चय है। दूसरा है माया जीत बनने के लिए मर जीवा बनना है, जीते जी मरना है, क्योंकि माया बोला जाता है पांच विकारों को। जीते जी मरना अर्थात नया जन्म। हम शूद्र बने के संस्कारों को छोड़कर अभी ब्राह्मण बने हैं, फिर हम ब्राह्मण सो देवता बनते हैं, तो हमारा नया जन्म है, तो ब्रह्मचर्य का पालन करना है। तो इसके लिए काम विकार को जीतना है, इसके लिए देह भान को छोड़ना होगा, क्योंकि देह अभिमान से ही काम विकार पैदा होता है। अपना ये बार बार अभ्यास करना है, मैं आत्मा इमोर्टल हूँ, मेरा पार्ट इमोर्टल है, मेरा स्वधर्म शांत है, आत्मा के नाते हम सब भाई भाई हैं। तो ये देह भान से ये अभ्यास करते करते हम मुक्त हो जाएंगे।
और अभिमान जो है उसको जीतने के लिए आज बाबा ने कहा ये स्मृति में रखना है कि मैं संतुष्ट आत्मा हूँ। जब हम दूसरी आत्माओं के प्रति रहम दिल बन जाते हैं, जो क्रोध कर रही है उसके प्रति शुभ भावना, शुभ कामना रखते हैं, शुभ वृत्ति रखते हैं और अपनी इस वृत्ति के द्वारा दूसरी आत्माओं को भी हम परिवर्तन कर सकते हैं। तो आज संतुष्टता के गुण को चेक करना है, इससे हम अभिमान को जीत सकते हैं। लोभ को जीतने के लिए बाबा ने आज बताया तुम्हें अशुद्ध लोभ को छोड़कर शुद्ध लोभ रखना है, बेहद का वर्षा जो हमें माता पिता से मिल रहा है। फिर मोह को जीतने के लिए एक बाप में ही मोह रखना है। जो मातेले बच्चे होते हैं वो आज्ञाकारी होते हैं। आज बाप का फरमान है मामेकम याद करो और वर्षे को याद करो। बाप को याद करने की जो विधि बताई है, स्वदर्शन चक्कर फिराना है, अर्थात पूरे सृष्टि का चक्कर इसमें आ जाता है कि सतयुग में, सतयुग से त्रेता तक हम डबल सिरताज होते हैं और जब हम द्वापर में आते हैं तो ताजलेस हो जाते हैं, पुजारी बनकर राजा देवताओं की पूजा करता है। जब हम कलयुग में आते हैं तो प्रजातंत्र शुरू हो जाता है। संगम पर आते हैं तो संगम पर बाप आकर के हमें मात पिता बन कर के बेहद के वर्षे के लायक बनाते हैं। टीचर बन कर के हमें शिक्षा देते हैं सतयुग की बादशाही लेने की, और सतगुरु बन कर के हमारी सदगति करते हैं। तो इसी तरह सुख देने वाले बाप को याद करना सहज हो जाता है। तो ऐसे बाप की महिमा सारा दिन याद रखेंगे, क्योंकि यथार्थ परिचय है मैं आत्मा हूँ और यही यथार्थ परिचय है। बाबा भी निराकार है, परमधाम निवासी है, हम आत्मा भी निर्वाण धाम निवासी है। तो वो ज्ञान का सागर, प्रेम का सागर, ब्लिसफुल है, नॉलेजफुल है। उसकी महिमा को याद करते करते आत्मा भी पावन बनती जाएगी, माया जीत होती जाएगी। तो ऐसे माता पिता में कभी भी संशय नहीं लाना है, क्योंकि हम जो लौकिक माता पिता है उसमें भी कभी संशय नहीं लाते। कि इसीलिए गायन है, तुम माता पिता हम बालक तेरे, तुम्हारी कृपा से सुख के नेरे। तो मातेले बच्चे ही नॉलेजफुल होते हैं। इसी समय हमें श्रीमत मिली है कि तुम्हें ड्रामा समझकर बैठ नहीं जाना है, इस समय पुरुषार्थ कर भविष्य की प्रारब्ध बनानी है। हमें इस समय नॉलेज, मास्टर नॉलेजफुल बनते हैं। ड्रामा के आदि मध्य अंत के राज को अभी हम ही समझते हैं, तो इस राज को समझकर दूसरों को बैकुंठ का रास्ता बताना है। ब्रह्मांड क्या है, सूक्ष्म वतन क्या है, ड्रामा कैसे फिरता है, ये सारी बातों का नॉलेज हमें है। तो ये सारी विशेषताएं धारण कर भविष्य में राज्य भाग्य लेने के लायक बनना है। ओम शांति।